पॉलिस स्टेशन लिमेट्स हाफीज बाबा नगर में एक चे साल की बच्ची का किड्नेप हुआ बच्ची और अपनी मा के साथ चंचल कोड़ा एरिया में रहते थे और कल एक अवरत आई वहां पर आके उसको बोली कि उसकी जकात में कुछ लोगां पैसे और कपड़े देने वाले थे हफीज बाबा नगर में ऐसा बोल गए वो मदर को और बच्ची को दोनों को आटों में बिटा के वहां तक ले गई नियुक्त बाब कि बाठी को बच्ची की मां पर बोली कि इस गर में एक पास्वाल एक गर में को से यहां जगात दीजाते हैं जब ओन झें कि बाठी की मां वहां गई तौ यह गतिन आथ कर बच्ची को लेके आट आटों में रिकल गई और Aidод div बच्ची की महां डिरेक्ट कंचनबाग पोली स्टेशन में आके कंप्लेंड दिया इम्मेडियेटली केस रिजिस्टर करके टीम्स बनाके पूरे इस एरिया में जहां तक ए सीसी टीवी केमरा से वहां तक उसको फॉलो करते गए और आज सुबह साड़े तीन चार बज़े टाइम में एक कातून को और बच्ची को श्यम्शाबाद देरिया में उसकी गर में कातून की गर में उसको अरस्ट किये और बच्ची को भी वहां से रेस्क्यू किये में रहते हैं उनको 15,000 रुपय को बेचने का उसका आइडिया था इससे पहले उनके उपर कोई किड्नैपिंग केस नहीं थे बलकि उसके उपर एक पीडियेस राइस का स्मगलिंग का एक वहां श्यम्शाबाद में एक केस है जब तक यह चंचल गुडा से वहां अविज बाबा नागर तक गए वहां उसको बच्ची को अपने बातों से उसको उसका साइड कर लिए अपने चंचे नागर और श्यम्शाबाद के प्रणमंतु ने उसका वहां जाने जा उस टाइम पर वहां पर इन लोगों को अमारी टीम्स को पूरी मदद की इस लेडी को गर को लोकेट करने के लिए उन सबी को हैद्रबाद पॉलीस की तरफ और मरी सीपी साब आजनिक कुमार साब की तरफ से उनको बदाए देते हैं